घर और किचन में सामान हमारे काफ़ी रहता है और उसे अगर हम ऐसे ही रख देते हैं तो वो एक विजुअल क्लटर क्रिएट करता है जो कि देखने में बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता। अगर उसके लिए हम कुछ organizer यूज़ करते हैं तो वो देखने में भी प्रेजेंटेबल लगता है, साथ ही हमारी चीज़ें भी हाइड हो जाती हैं। Hello friends, welcome back to my channel. मैं स्मिता। आज के वीडियो में मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ।
कुछ सिंपल से organisers जिनसे आप अपनी चीज़ों को ऑर्गेनाइज तो रख ही सकते हैं, साथ में स्पेस भी काफ़ी बचता है और आप और सारी चीज़ों को उस स्पेस पे ऑर्गेनाइज़ कर सकते हैं।
तो चलिए देख लेते हैं आज का वीडियो। उम्मीद करती हूँ आपके लिए हेल्पफुल रहेगा, आपको पसंद आएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं।
सबसे पहला जो प्रोडक्ट है वो मैंने मंगाया है एक organizer जो कि प्लास्टिक बॉक्स है और इसमें तीन लेयर्स हैं। तो ये आप देख सकते हैं इस तरह की पैकेजिंग में ये आया है और इसमें इस तरह का ट्रांसपेरेंट बॉक्स है। ये कलर्ड में भी आता है बट मुझे ट्रांसपेरेंट ज़्यादा बेटर लगा क्योंकि ट्रांसपेरेंट में हमें चीज़ें दिख जाती हैं तो ज़्यादा ढूंढना नहीं पड़ता है। और इस तरह से ये टिफ़िन की तरह साइड से लॉक होती हैं और तीन लेयर इसमें हैं। तो सिमिलर साइज़ के तीन बॉक्स हैं जिनमें डिफरेंट सेक्शन बने हुए हैं और ये सेक्शन भी एडजस्टेबल हैं, तो बहुत ही ईजिली आप इनको अपनी चीज़ों के अकॉर्डिंग एडजस्ट कर सकते हैं। और इसके ऊपर एक लिड है तो आप इसको एक सिंगल बॉक्स की तरह भी यूज़ करना चाहें, अगर कभी ट्रैवलिंग में लेके जाना चाहते हैं तो उस तरह भी आप इसको यूज़ कर सकते हैं। और इस तरह से ये तीन लेयर में तो है ही। तो यहाँ पर ये सारी मेरी ज्वेलरी हैं जिनको मैंने एक ही बॉक्स में रखा हुआ था, उसकी वजह से कई बार जब हम जल्दी में निकालते हैं तो काफ़ी टाइम वेस्ट होता है क्योंकि ये एक दूसरे के साथ उलझ जाती हैं इस तरह से और इसमें सारी मिक्स ही हैं तो ढूंढना थोड़ा सा मुश्किल काम हो जाता है। तो उसके लिए मैंने ये organizer सेलेक्ट किया है और यहाँ पर मैं अपनी सारी ज्वेलरी को इनके पैटर्न के हिसाब से या जिस तरह से मैं यूज़ करती हूँ उस तरह से इनको सेग्रीगेट कर रही हूँ। और यहाँ पर रखना काफ़ी ईजी है। यहाँ पर अगर बड़ी ज्वेलरी है तो आप एक सेक्शन में एक रख सकते हैं, छोटे-छोटे से स्टड वगैरह हैं तो उनको आप एक के साथ दो तीन रख सकते हैं। तो इस तरह से मैंने ये डिफरेंट सेक्शन में रख दी है। यहाँ पर सिल्वर ज्वेलरी अगर अलग रखी है और बाकी जो ज्वेलरी है मेरे पास वो मैंने अलग-अलग इस तरह से ऑर्गेनाइज़ कर दी है। तो ये देखिए सारी ज्वेलरी बहुत ही अच्छे से इसमें सेक्शन में ऑर्गेनाइज़ हो गई हैं। बॉक्स में भी मैं ऑर्गेनाइज़ करके ही रखती थी, बट जब निकालते या रखते हैं उस टाइम पे वो सारी चीज़ें एक के साथ एक मिक्स हो जाती हैं। तो यहाँ पर जब सिस्टम आपका सही होता है तो उसको ऑर्गेनाइज़ करना भी बहुत ही ईजी और कन्वीनियंट रहता है। तो इस बॉक्स की हेल्प से ये सारी ज्वेलरी बहुत ही अच्छे से ऑर्गेनाइज़ हो गई है और आगे भी मैं इसे मेंटेन करके रख पाऊँगी।
नेक्स्ट organizer जो मैंने मंगाया है वो इस तरह से ड्रॉ डिवाइडर है, तो इसमें ये प्लैंक के फॉर्म में आते हैं, प्लास्टिक के प्लैंक हैं और काफ़ी एडजस्टेबल हैं। तो इसमें ये पैटर्न्स बने हुए हैं, इस तरह से ये लाइंस बनी हुई हैं, तो इनमें आप इनको किसी भी पैटर्न में अरेंज कर सकते हैं। तो जो भी आपकी ड्रॉर साइज़ है या जितना सेक्शन आप बनाना चाहते हैं उसके हिसाब से इसको एडजस्ट कर सकते हैं। ये इस ड्रॉर organizer का कॉन्सेप्ट है जो कि काफ़ी प्रैक्टिकल भी लगता है कि ड्रॉर में आप जो साइज़ आपको चाहिए उस हिसाब से आप उसको एडजस्ट कर सकें। बट मुझे पर्सनली ये प्रोडक्ट इतना पसंद नहीं आया। मैं आपको दिखा रही हूँ यहाँ पे काफ़ी मेहनत की मैंने उसको एडजस्ट करने की, और उसके बाद थोड़ा सा एक जो पैटर्न बनकर आया था उसको मैंने जब ड्रॉर में ऑर्गेनाइज़ किया तो ड्रॉर में भी ये काफ़ी स्टडी नहीं था, यानी कि वो बहुत हिल डुल रहा था। और ऊपर से अगर आपका ड्रॉर छोटा है, इन प्लैंक की साइज़ का है, फिर तो एक बार ये चीज़ आपको काफ़ी सही लगेगी। बट अगर आपका ड्रॉर थोड़ा सा बड़ा है और ये प्लैंक छोटे हैं तो फिर ड्रॉर में ये बिल्कुल भी अच्छे नहीं लगते हैं। तो यहाँ पर मैंने सारा सामान पहले बाहर निकाल दिया। पहले यहाँ पर एक जुगाड़ किया हुआ था मैंने, कार्डबोर्ड का ही एक पार्टीशन मैंने यहाँ पर लगाया हुआ था, तो काफ़ी अच्छे से ऑर्गेनाइज थी ड्रॉर मेरी। बट अभी इसको मैं यहाँ पर ट्राई कर रही हूँ। बट यहाँ पर आप देख रहे हैं ये प्लैंक का जो साइज़ है ना वो मेरी ड्रॉर से थोड़ा सा छोटा है। फिर भी मैंने ट्राई किया कि चलो किसी तरह से ये एडजस्ट हो जाए, बट ये लगने के बाद बिल्कुल भी मेरी ड्रॉर में फ़िट नहीं आई है, अच्छी नहीं लग रही थी। और सामान रखने के बाद भी उसका कोई यूटिलाइजेशन मुझे लगा नहीं कि इससे कोई पर्पस सॉल्व हो रहा है। इनफैक्ट ये बहुत हिल डुल रही थी और कोई भी सामान आप रखेंगे ना तो नीचे से दूसरे सेक्शन में ये खिसक कर चला जाएगा, तो उसका कोई यूज़ मुझे लगा नहीं एज सच। तो मुझे ख़ास पसंद नहीं आया है, मे बी आपकी ड्रॉर के लिए आपके लिए हेल्पफुल रहे। तो आप अगर इसको परचेस करना चाहते हैं तो एक बार मेज़रमेंट वगैरह लेके फिर परचेस करें, बट ये फिर भी हिलता डुलता रहता है ड्रॉर में, परफेक्ट नहीं आता है। तो यहाँ पर मैं आपको दिखाती हूँ कि मेरे ये कैमरे वगैरह के केस हैं, कैमरे हैं, साथ में हार्ड ड्राइव है, ये सब रखने के लिए मैंने इसको लिया था ताकि ये सारी चीज़ें मिक्स नहीं हों। बट ये देखने में मुझे अच्छा नहीं लगा तो फिर मैं मुझे ये रिटर्न ही करना पड़ा, मुझे ये ख़ास पसंद नहीं आया है। ये मेरी पर्सनल ओपिनियन है, मे बी आपके लिए यूज़फुल रहे। नेक्स्ट भी मैंने एक बॉक्स organizer मंगवाया है जो कि क्लोथ का बना हुआ है, बट इसके नीचे सपोर्ट दिया हुआ है तो काफ़ी स्टडी है। और कुछ भी चीज़ आपके घर में बच्चों के टॉयज़ हैं, कपड़े हैं, उन सभी को ऑर्गेनाइज़ करने के काम आता है। साथ ही एक रूम से दूसरे रूम में आपको कैरी करना है तो उसके लिए भी काफ़ी यूज़फुल मुझे ये लगता है। और काफ़ी डीप है तो ये देखिए बीच में सपोर्ट है, इस तरह से सपोर्ट लग गया इसका, तो काफ़ी स्टडी हो जाता है। इसमें आप कुछ भी स्टोर करके रख सकते हैं, बच्चों के टॉयज़ वगैरह। तो आजकल मेरे बेटे के चल रहे हैं एग्ज़ाम और बेडरूम में ही वो अपनी सारी बुक्स ला के रख देता है स्टडी टेबल से। तो यहाँ पर एक चेस्ट ऑफ ड्रॉर के ऊपर पूरी भीड़ रहती है रात में बुक्स की।
जो उसे पढ़नी होती हैं। तो मुझे ये देख के बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता, मैं इसे उठा के स्टडी पे लेके जाती हूँ, फिर वो गुस्सा होता है कि मेरी बुक्स कहाँ रख दी। तो उसके लिए फिर ये सोल्यूशन बेटर लगा मुझे कि एक बॉक्स यहाँ पे रख देती हूँ और उसमें बुक्स को अरेंज कर देती हूँ, तो जो उसको निकालनी होगी वो बाहर निकाल लेगा और वापस रखना भी चाहे तो इसी में वो रख सकता है, चाहे वो इसमें बिखरा हुआ भी रहेगा सामान तो भी वो देखने में बुरा नहीं लगता, विजुअल क्लटर नहीं क्रिएट होता उससे। तो यहाँ पर ही देखिए सारी बुक्स मैंने रख दी, अभी पूरा चेस्ट ऑफ ड्रॉर भरा हुआ था और अभी आप देखिए कितना क्लीन ये लग रहा है। तो इस तरह से आप इसको उठा के नीचे रख सकते हैं या ऊपर भी लगा रहेगा तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, देखने में बुरा नहीं लगता। साथ ही बुक्स निकालना काफ़ी ईजी है इसमें से और काफ़ी स्पेसेस आप देख सकते हैं, इतनी सारी बुक्स मैंने रख दी तब भी इसमें स्पेस है। और साइड में इसके हैंडल दिए हुए हैं, तो अगर आपको एक जगह से दूसरी जगह कैरी करना है तो वो भी आप इजीली कर सकते हैं। तो काफ़ी यूज़फुल प्रोडक्ट मुझे ये लगा। नेक्स्ट मैंने मंगवाई है ये मल्टी कलर लॉन्ड्री बास्केट जो कि तीन कलर में है और काफ़ी वाइब्रेंट से कलर हैं इसके। तो ये बच्चों के रूम के लिए, बच्चों के टॉय स्टोर करने के लिए काफ़ी अच्छी रहती है। मैंने इसे लिया है लॉन्ड्री को एक रूम से दूसरे रूम या फिर लॉन्ड्री रूम तक लेके जाने के लिए। काफ़ी लाइट वेटेड है ये, तो कई बार जब हमें एक रूम से बेडशीट चेंज करनी है, सारी कलेक्ट करके दूसरे रूम में लेके जानी होती हैं, तब इस तरह की लॉन्ड्री बास्केट काफ़ी कन्वीनियंट रहती है क्योंकि हल्की हैं ये वेट वाइज और साथ ही ये फोल्डेबल भी हैं, तो इनको फोल्ड करके आप किसी भी कोने पर रख सकते हैं। इस तरह से ये आपके जो प्रेस वाले कपड़े हैं उनको स्टोर करने के लिए या फिर अगर आपके घर में छोटे बच्चे हैं तो उनके टॉयज़ स्टोर करने के लिए काफ़ी कन्वीनियंट रहता है। तो मैं तो इस तरह से यूज़ करती हूँ और मुझे काफ़ी कन्वीनियंट लगती है। बस इस तरह से कपड़े एक बार वॉशिंग मशीन में चले गए फिर आप इसे फोल्ड करके भी रख सकते हैं। तो काफ़ी यूज़फुल प्रोडक्ट है और इस तरह से फोल्डेबल है तो वो ज़्यादा मुझे कन्वीनियंट लगता है कि अगर वो पर्पज़ भी सॉल्व कर रहा है, साथ ही स्पेस ज़्यादा नहीं घेर रहा है, तो वो सबसे बेस्ट चीज़ लगती है। नेक्स्ट प्रोडक्ट है ये इस तरह का क्लोथ का बना हुआ ही है, वार्डरोब डिवाइडर है ये और इसमें हैंगर है, तो ये वर्टिकल स्पेस को काफ़ी सेव करता है। मैं काफ़ी सारे प्रोडक्ट जो ऑनलाइन रिव्यू आते हैं उनको मैं चेक कर रही थी, पर रिव्यू बिल्कुल भी अच्छे नहीं थे क्योंकि ये स्टडी नहीं है, झुक जाता है बाद में। बट ये जो प्रोडक्ट मेरे पास रिसीव हुआ इसकी क्वालिटी अमेजिंग है और काफ़ी अच्छा ये मुझे लगा। तो ये देखिए इस तरह का है ये और इसका कलर भी काफ़ी सोवर है, तो किसी भी वार्डरोब में ये बहुत अलग सा नहीं लगेगा। तो इस तरह से ये है, इसमें ये फोर सेक्शंस हैं और काफ़ी अच्छी क्वालिटी है। तो यहाँ पर ये मैं हस्बैंड की वार्डरोब में इसे अरेंज कर रही हूँ। एक्चुअली यहाँ पे क्या होता है कि जो डेली में जो हम कपड़े पहनते हैं और कई बार हमें रीयूज़ भी उसे करना होता है, तो वो बाकी कपड़ों के साथ मिक्स ना हो, तो ये मुझे लगता है कि थोड़ा सा अलग होना चाहिए। तो इसके बीच में मैं इस तरह से इसको लगा दूंगी, तो इस तरह से वर्टिकल स्पेस भी यूज़ हो जाएगी, साथ ही जो हमें सेपरेट करने हैं कपड़ों को वो भी पर्पस सॉल्व हो जाएगा। तो ये देखिए बीच में इस तरह से ये वेलक्रो ऊपर लगा हुआ है, उससे ये हैंगर में अटैच हो जाता है और ये आपके सरफेस में कोई भी जगह नहीं ले रहा है, ये बिल्कुल ऊपर ही है। तो इस तरह से ये चार सेक्शन मिल जाते हैं। यहाँ पर अपना छोटा मोटा सामान जो भी लाइट वेटेड है या कुछ ऐसी टी शर्ट हैं जो आपको रोज़ पहनने में ज़रूरत होती हैं या कुछ और चीज़ें जो आपकी रहती हैं जो आप अलग से रखना चाहते हैं, तो वो आपकी इस तरह से दिख भी जाएगी और अलग अलग से वो सेक्शन में डिवाइड भी हो जाएगी। साथ ही जो नीचे का सरफेस है वो खाली हो जाता है। जेंट्स की अलमीरा हो या फिर बच्चों की अलमीरा, उसमें एक प्रॉब्लम आती है, अगर आप उसमें सामान ऑर्गेनाइज़ कर देते हैं तो एक सामान निकालने के चक्कर में वो सारी अलमीरा ख़राब कर देते हैं। बट इस तरह से अगर चीज़ें दिख रही होती हैं तो वो ईज़िली निकाल सकते हैं और आपका जो सिस्टम आपने बनाया है वो भी आपका ख़राब नहीं होता। तो इस तरह से अभी मैंने जस्ट ये आपको डिस्प्ले कर दिया है, बाकी हस्बैंड अपने हिसाब से उसको ऑर्गेनाइज़ कर देंगे। तो काफ़ी यूज़फुल है ये organizer भी। नेक्स्ट organizer भी मैंने स्टोरेज के लिए ही मंगवाए हैं और ये हैं स्टोरेज बैग्स इस तरह के। ये भी कपड़े के बने हुए हैं और ये मैंने जो हमारी लाइट वेटेड रज़ाइयाँ होती हैं उनको स्टोर करने के लिए रखा है। वैसे तो अभी मैं सारी रज़ाइयाँ रख चुकी हूँ, बट कुछ कपड़े ऐसे हैं जो हल्के से स्प्रिंग सीज़न वाले कपड़े थे वो मेरे अभी बाहर ही रह गए हैं। साथ ही एक दो एसी क्विल्ट हैं जो कि बाहर हैं, तो उनको रखने के लिए मैं इनको यूज़ कर रही हूँ अभी। और नेक्स्ट टाइम जब इनको रखना होगा तो इसमें सारी मैं एसी क्विल्ट्स एक साथ ही रख दूँगी। तो ये इस तरह के हैं, दो के सेट में आए हैं और काफ़ी अच्छी इनकी क्वालिटी मुझे लगी। अभी मेरे पास से कुछ मिक्स कपड़े हैं, जैसे वुलन बेडशीट एक दो जो रह गई थी अलमारी में, वो बस मैं इसमें डालकर इस तरह से रख रही हूँ। साथ ही एक क्विल्ट थी वो मैंने इसमें रखी है। बाकी की चीज़ें ऑलरेडी मैं रख चुकी हूँ क्योंकि अब तो काफ़ी ज़्यादा गर्मी हो गई है। तो ये कुछ कपड़े थे जो मेरी अलमारी में ऑलरेडी रखे हुए थे, तो इनको भी मुझे अलग से स्टोर करना था, तो इसके लिए एकदम परफेक्ट है ये और काफ़ी अच्छे हैं। जिप लगी हुई है, साथ ही साइड से इस तरह से हैंडल्स हैं जिनसे आप पकड़ के एक जगह से दूसरी जगह ले जा सकते हो। साथ ही फ्रंट में इसके प्लास्टिक लगा हुआ है जो ट्रांसपेरेंट है, तो आप उसमें देख सकते हो कि आपने इसमें क्या चीज़ रखी हुई है। तो ये देखिए काफ़ी अच्छे से इसमें ये दिख जाता है। तो इस तरह के जो ये organizer आते हैं, इनमें जब आप चीज़ें रखते हैं तो आपकी चीज़ें ख़राब भी नहीं होती, साथ ही स्पेस भी सेव होता है और आपको वो दिखती रहती हैं, तो आप उन्हें ढूंढने में आपका टाइम वेस्ट नहीं होता है। तो उम्मीद करती हूँ आपके लिए वीडियो हेल्पफुल रहा हो। आपको कौन सा प्रोडक्ट पसंद आया मेरे साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। मैंने तो आपको बता ही दिया कि कौन से प्रोडक्ट किस क्वालिटी के हैं और कौन से मुझे बिल्कुल पसंद नहीं आए हैं। तो चलिए आज का वीडियो यहीं पर बाइंड अप करती हूँ और मैं मिलती हूँ आपसे किसी और नई इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। तब तक के लिए bye, thank you, thanks for watching, have a nice day.